Hello friends, ममन मिस्रा और आप सबी का स्वागत हमारी YouTube चैनल पर और एक Class 11 Fundamentals of Physical Geography का हमने जो चैप्टर स्टार्ट करा था Solar Radiation, Heat Balance and Temperature उसका ये Second Video होगा जिसमें हम बात करेंगे Heat Balance की और या Heat Budget की तो आईए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में हम जानेंगे की Heat Budget क्या होता है और Heat Budget से में एक छोटा सा टॉपिक है अलवीडो हम उसकी बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले देख लेता है Heat Budget क्या होता है जितनी Heat अर्थ एब्सॉर्ब करती है यदि उतनी Heat अर्थ वापस ट्रंस्मिट कर देगी स्पेस में तो उसको हम Heat Budget कहते हैं माल लेते हैं यह हमारा अर्थ है अर्थ के चारों तरफ जैसे की पता होगा हमें एट्मोस्फेयर होते हैं ठीक है और सामने हमारा सर्थ मैंने आपको बताया था जितनी Heat हम एब्सॉर्ब करेंगे उतनी ही यदि हम वापस भेज देते हैं हमसे मतलब आपर अर्थ से हैं तो हम उसको Heat Budget कहते हैं तो माल लीजिए Sun ने Sun हमको रेज देता है जैसे इसने हमको रेज दी इसने अबाउट 100 units of Heat और एनर्जी हमको दी इसमेंसे क्या हुआ कि 65 unit तो अंदर गया 65 unit अंदर गया मतलब inner atmosphere तक गया लेकिन 35 unit बहर चला गया अब जैसे ही Heat अंदर आई मतलब Sun से लिए अर्थ के लिए तो atmosphere से टकराके 35 unit डारेक्ट स्पेस में जबकि 65 unit अंदर जाएगी ठीक है अब इस 65 units में से 51 units अर्थ तक पहुचेगी और 14 units यह atmosphere एबसुर्ब करेगी ठीक है 51 units अर्थ एबसुर्ब करेगी और 14 units atmosphere एबसुर्ब करेगा अब इस 51 units में से जब 51 units से अर्थ heat हो जाएगा उसके बाद अर्थ एक radiating body बनेगा जिसका मतलब है कि वो भी heat को emit करेगा मतलब निकालेगा अब जब निकालेगा तो वो terrestrial radiation से जाएगी terrestrial radiation मैंने आपको इससे पहले में पताया था कि ऐसा radiation जिसमें एक inner मतलब सबसे नीचे वादी layer से उपर वादी layers तक alternate गरम होती चली जाए उसको हम terrestrial radiation कहते हैं तो ऐसा ही होगा अब इस जब यह अर्थ heat होगा 51 units के साब तो 51 units में से 14 units ते direct atmosphere में भीज़ेगा और 37 units यह आगे वाले atmosphere की layer में भीज़ेगा उसके बाद आगे वाली में उसके बाद आगे वाली में सब से end में direct atmosphere और यह जो 14 units यहाँ पर atmosphere नंए absorb करी थी वो भी थोड़ी दिनों के बार या थोड़ी देरों के बार वापस चली जाएगी स्पेस में अब देखें जितनी हीट वापस स्पेस में चली गई वो कितनी थी यह 14 उनिट्स स्पेस में गई यह 14 उनिट्स स्पेस में गई और यह 37 उनिट्स यह स्पेस में तोटल आ गई 65 इनिट्स इतनी heat वापस स्पेस में चली गई और आई कितनी थी हमारी 65 इनिट आई तो इसे कहता है हम heat balance जितना heat हमारे पास आया उतना हमने वापस भेज दिया तो हम उसको heat balance कहता है मैंने आपको पता है था हम बात करेंगे albedo की what is albedo albedo सो मतलब है कि जितनी amount of reflected energy हम reflect कर चुके हम उसको कहता है albedo मतलब amount of reflected energy or heat is known as albedo तो आगे की वीडियोस में हम बात करेंगे temperature की और आगे के chapters की तो आज अभी के लिए इतना ही thank you